Hello everyone, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूँ Assistant Professor रोहिणी पिंपलकर और आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात कर रहे हैं political concept equality के बारे में, जिसे हिंदी में समानता कहते हैं। तो जानते हैं इससे रिलेवेंट कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। देखिए, जो equality की जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही डिबेटेबल कॉन्सेप्ट मानी जाती है political science में, क्योंकि जो ओरिजिन हुआ था equality के जो डिमांड की गई थी जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ था उस दरमियान, मतलब लिबर्टी, equality और फ्रेटर्निटी की जो बात हुई थी उस वक्त की जो equality का जो स्वरूप था वो इस बिहाफ पे मांगी गई थी कि all human being being are naturally equal. Okay, और रियल कंडीशन में अगर हम देखा जाए तो जितने भी इंडिविजुअल होते हैं वो थोड़े डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, वो इक्वल होते हुए भी अनइक्वल होते हैं। तो इस वजह से समाज में अगर हमें समानता लेकर आनी है तो थोड़ा सा विचार करने वाली बात ये हो जाती है कि हमें इसे इन्हें कैसे इक्वली ट्रीट करें। ओके, इन्हें जन्म के आधार पर ट्रीट करें या फिर इन्हें हम, क्योंकि इनकी जो कैपेसिटी है या फिर जो सिचुएशन है जो डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल की डिफरेंट डिफरेंट है, खुद को विकास करने की क्षमता, इस बिहे इस वजह से उन्हें समान माना जाए। तो इस वजह से ये जो कॉन्सेप्ट है equality की, ये थोड़ी क्या हो जाती है, डिबेटेबल हो जाती है। All state include its as prime policy. देखिए, कोई भी नेचर का अगर स्टेट हो, चाहे वो अथॉरिटेरियन स्टेट हो या फिर कम्युनिस्ट स्टेट हो या फिर डेमोक्रेटिक, तो उनकी हमेशा ऐसी पॉलिसी लेकर आना पसंद करेगा जिससे उनके समाज के अंदर हर एक लोगों को इक्वल ट्रीटमेंट मिल पाए। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है हर एक स्टेट के लिए। State trying to ensure equality. देखिए, जितने भी स्टेट होते हैं स्पेशली वेलफेयर स्टेट, वो हमेशा कोशिश करते हैं, फिर कम्युनिटेरियन स्टेट्स, तो वो क्या करेंगे कि समाज में किस तरीके से equality लेकर आनी चाहिए, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा कॉन्शियस रहते हैं। कोर प्रिंसिपल ऑफ लिबर्टी। देखिए, हमने ऑलरेडी पिछले लेक्चर्स में कवर अप कर चुका था जब हमने लिबर्टी के बारे में बात की थी कि equality जो है वो लिबर्टी की का कोर प्रिंसिपल है। मतलब जब एटीन सेंचुरी में जब डिमांड की गई थी लिबर्टी की, मिड एटीन सेंचुरी में एक्चुअली, तो वहाँ पे ये कहा गया था कि हर एक जो इंडिविजुअल है वो क्या है, इक्वल है, तो इस वजह से उन्हें लिबर्टी मिलनी चाहिए। तो जो डिमांड हुई थी स्वतंत्रता की वो equality के बेस पर हुई थी। तो इस वजह से लिबर्टी का कोर प्रिंसिपल या क्या होता है, equality.
कोर कॉन्सेप्ट ऑफ जस्टिस, देखिए equality के जो कॉन्सेप्ट है, स्वतंत्र समानता, यह न्याय, अगर समाज में हर एक तबके को अगर न्याय दिलाना है तो समानता लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन क्योंकि समाज में हर कोई इक्वल नहीं रह होता, तो इस वजह से अगर हमें कभी न्याय देने के लिए inequality भी अगर करना पड़े तो उसको हमेशा जस्टिफाई करना पड़ता है कि हम अनइक्वालिटी क्यों कर रहे हैं, असमानता क्यों लेकर आ रहे हैं, ताकि लोगों को, हर एक लोगों को न्याय मिल सके। तो ये कॉन्सेप्ट जस्टिस से भी जुड़ी हुई है। एरिस्टोटल जो है वो प्रोपोर्शनल equality की बात करते हैं, वो एब्सी, वो वो कभी भी equality को सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करते। इन्होंने क्या कहा है कि जो equality, जो हर एक ह्यूमन बीइंग है, जब इन्होंने स्लेवरी की जब बात की थी कि स्लेवरी को इन्होंने अच्छा कहा था समाज के लिए, वो कहते हैं कि कोई कोई जो ह्यूमन बीइंग होता है वो बॉर्न किसके लिए होता है, मास्टर बनने के लिए, और कोई ह्यूमन बीइंग ऐसे भी होते हैं जो बॉर्न होते हैं स्लेव बनने के लिए। तो इस तरीके से जो इन्होंने स्लेवरी को डिफ़ाइन किया है तो ये बहुत ही आ, मतलब आश्चर्यजनक है, क्योंकि आज की सोसाइटी में, हाँ पहले होता था दास प्रथा, लेकिन अभी ये अस्तित्व में नहीं है और ये ह्यूमन के लिए हिसाब से काफ़ी अजीब तरीके से बात लगती है जो एरिस्टोटल द्वारा की गई थी। तो इस पर हमेशा क्रिटिसिज्म होते रहता है। तो ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है एरिस्टोटल से जुड़ी हुई। जो जे एस मिल है, जो हमेशा स्वतंत्रता की बात करते हैं, स्टेट का इंटरफेयर वेलफेयर के लिए होना चाहिए, ऐसी बात जब करते हैं, तो अब यही जे एस मिल जो है, जो पॉजिटिव लिबर्टी की बात करने वाले, ये वोटिंग राइट्स के मामले में अनइक्वालिटी को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। वो कहते हैं वन मैन और वन वोट, इस तरीके की बात को वो बिल्कुल भी नहीं मानते। वो कहते हैं ये बिल्कुल भी जस्टिस नहीं है, क्योंकि समाज में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका जो रैशनलिटी का जो स्टेटस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसे लोगों को जिनका पॉलिटिकल में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है या फिर नॉलेज है, समाज में बहुत ज़्यादा योगदान है, तो इन लोगों को जो वोटिंग राइट्स होना चाहिए वो प्लूरल होना, मतलब उनके वोट का जो वेटेज है वो एक से ज़्यादा होना चाहिए। और जिन लोगों के अंदर अंडरस्टैंडिंग कम है या फिर समाज में उनका जो लेवल है वो थोड़ा निचले तबके का है, तो उनका जो वोटिंग राइट्स है वो बहुत ही कम होना चाहिए। इस रैशनल मैन के हिसाब से तो बहुत ही कम होना चाहिए। तो ऐसा तो बिल्कुल भी बिल्कुल भी equality के खिलाफ है। तो इस तरीके की बात जे एस मिल के द्वारा हो चुकी है। तो इस वजह से उनके ऊपर क्रिटिसाइज़ भी किया जाता है, क्योंकि आज की जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ है उसमें इस तरीके की बात थोड़ा सा असभ्यता की तरह हो जाती है।
ओके, तो अभी हमने जाना interesting facts about the equality और अभी हम बात करेंगे equality की, लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं इनइक्वालिटीज़ क्या होती है, तभी तो हमारी कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगी। देखिए ये जो फोटो मैंने यहाँ लगाई है ये रूसो जी की है। इन्होंने 1755 में एक बुक लिखी थी। उस बुक में इन्होंने कहा था कि ह्यूमन के अंदर इनइक्वालिटीज़ किस तरीके से होती है। ओके, तो इनकी जो बुक है उसका नाम है discourse on the origin of inequality, मतलब inequality का उदय किस तरीके से होता है इस बुक में इन्होंने बताया गया है। तो ये कहते हैं जो ऑल ह्यूमन बीइंग है ना, ये बिल्कुल भी इक्वल नहीं है। जिस तरीके से रूसो बात कर सॉरी हॉब्स बात करते हैं कि ह्यूमन बीइंग इक्वल होते हैं, क्योंकि ह्यूमन बीइंग का कैसे का नेचर कैसा होता है कि उनकी जो कैपेबिलिटी होती है वो इक्वल होती है और साथ ही साथ में उनको ये जो इच्छाएं होती है, वांट्स, ज़रूरतें होती है वो इक्वल होती है। इस तरीके की बात हॉब्स कह करते हैं, लेकिन जो रूसो है वो कहते हैं कि नहीं, हर एक ह्यूमन बीइंग क्या होता है, अनइक्वल होता है। ओके, तो वो अनइक्वालिटी जो ह्यूमन बीइंग के अंदर होती है वो दो तरीके से होती है। कितने तरीके से इनइक्वालिटीज़ होती है? दो तरीके से। अब वो अनइक्वालिटी क्या क्या है, असमानता है। तो वो कहते हैं कि एक असमानता है इंसान के अंदर होती है जो कन्वेंशनल होती है, मतलब पारंपरिक। इसको इन्होंने क्या कहा, पारंपरिक असमानता। तो ये जो असमानता है, पारंपरिक असमानता, ये नेचुरल होती है हर एक इंसान के अंदर। जैसे कि किसी किसी का कद छोटा या बड़ा होता है, कोई ज़्यादा शक्तिशाली होता है तो कोई कमज़ोर होता है। तो ये क्या है, नेचर से ही आप वैसे हो। ओके, और इस ये अनअल्टरेबल है, मतलब इसमें क्या है, कोई चेंजेस नहीं किया जाता जा सकता। ओके, और साथ ही साथ क्या है, नो डिमांड ऑफ चेंज। तो इसमें कोई चेंज करने की डिमांड भी नहीं की जाती कि नहीं बाबा मैं छोटा हूँ कद तो मेरा बड़ा कर दो, इस तरीके की बात बिल्कुल भी नहीं। हाँ, इंसान को ऐसा लगता है बट उसके लिए वो कहीं जाता वगैरह नहीं है कि स्टेट के पास नहीं कि मेरा कद बड़ा कर दो, और ये पॉसिबल भी नहीं है स्टेट के लिए। तो इस तरीके की जो डिमांड है इसमें इस, इस तरीके की जो इनइक्वालिटीज़ होती है समाज में, उसमें चेंजेस की बिल्कुल भी डिमांड नहीं की जाती। For example black and white skin, देखिए कोई कोई इंसान बहुत ही काले होते हैं और कोई वाइट होते हैं, तो ये क्या है, हम कुदरत से ही ऐसे है कि नहीं, आ, तो नेचर के द्वारा हम ऐसे पैदा हुए हैं, तो इसमें किसी भी तरीके से चेंज नहीं किया जाता और ना ही इसमें डिमांड की जाती कि नहीं हमारी स्किन चेंज कर दो। ओके, तो इसे कहते हैं कन्वेंशनल, मतलब पारंपरिक असमानता। अब हम देखते हैं इन्होंने बताई हुई दूसरी तरीके की असमानता। वो कहते हैं नॉन कन्वेंशनल inequality के बारे में, मतलब एक ऐसी असमानता होती है जो अपारंपरिक होती है। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, अपारंपरिक।
ओके, तो इसमें क्या होता है कि ये जो प्रोडक्ट होती है ये क्यों आती है इंसान के अंदर, ये समाज द्वारा आती है। ये जो इनइक्वालिटीज़ आती है ह्यूमन बीइंग के अंदर ये समाज द्वारा निर्मित होती है और इस वजह से इसे क्या हो किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है। इसे अल्टरेबल, ये जो inequality होती है वो अल्टरेबल होती है। अब इसे अगर स्टेट अगर इंटरफेयर करे तो इसे बदला जा सकता है। तो इस वजह से इसमें डिमांड की जाती है कि प्लीज़ स्टेट आप इंटरफेयर करो और समाज में आ रही है इस असमानता को कम करो। जैसे कि कोई इंसान बहुत ज़्यादा अमीर हो जाता है तो उसको ये टैक्स लगा के अगर उसके ऊपर अगर उनके उनके इनकम पर अगर हम टैक्स लगा दें तो क्या हो जाएगा कि वो जो इनकम है वो अगर किसी पुअर पर्सन की पॉवर्टी में जो जी रहा है उसके ऊपर अगर खर्च की जाए, उसके हेल्थ के ऊपर, तो सम तो क्या हो जाएगा उसकी जो सोसाइटी में उसका जो लेवल है या फिर उसको एजुकेटेड करने में अगर लगाएंगे तो ये जो inequality है जो सोसाइटी की वजह से आई है ये कम हो सकती है। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, different treatment of black and white. देखिए यहाँ पे मैंने ये एक्चुअली ब्लैक एंड वाइट ये एडजेक्टिव है यहाँ पे, तो इसके सामने मैंने द लगाया, इसका मतलब होता है ब्लैक और वाइट लोग, तो उनको जो ट्रीटमेंट मिलती है समाज में वो कैसी है, अगर वो अनइक्वल हो तो स्टेट के पास, हाँ, स्टेट ने ऐसा प्रोविजन करना चाहिए कि देखो ये जो इनजस्टिस है हमारे स्किन को लेकर कि हमें अनइक्वल ट्रीट किया जा रहा है तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो स्टेट ने एक स्टेट क्या कर सकता है, इसे इंटरफेयर कर सकता है, ऐसी पॉलिसीज़ को लेकर आ सकता है कि हर एक इंसान को उनकी स्किन के हिसाब से बिल्कुल भी जज न करने की बात की कर सकता है। ओके, तो इस तरीके की बात कही है रूसो जी ने। लेकिन वैसे ही equality के ऊपर एक बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताती हूँ जो एरिस्टोटल से रिलेवेंट है, रिलेटेड है। ओके, तो एरिस्टोटल कहते हैं कि जैसे कि वो जब रिवॉल्यूशन की थ्योरी उन्होंने बताई है, ये रिवॉल्यूशन के बारे में जब वो कहते हैं कि सोसाइटी में किसी भी स्टेट में रिवॉल्यूशन कब होता है, विद्रोह कब होता है, अगर उस सोसाइटी में बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ है, मतलब असमानता है, तो उसमें जो विद्रोह करने की जो ताकत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। और अगर उस विद्रोह को अगर हमें रोकना है तो स्टेट ने क्या करना चाहिए, इनइक्वालिटीज़ जो सोसाइटी में है वो कम करनी चाहिए। तो ये क्या है, कॉज ऑफ रिवॉल्यूशन के बारे में किसने कहा है, एरिस्टोटल ने। तो ये आप ध्यान रखिए, ये इम्पोर्टेंट है, मैंने इसलिए यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। तो अभी हमने जाना कि इनइक्वालिटीज़ क्या होती है, तो अभी हम जानेंगे कि equality का रियल मीनिंग क्या होता है। और जब हम एज अ political science के जब हम स्टूडेंट हैं तो हम किस तरीके की equality की हम बात करते हैं, समानता तो किस बिहाफ पे बात करेंगे। ओके, तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
कि ये समझना कि पॉलिटिकली जब हम बात करते हैं equality तो वो किस तरीके की है। Equality इन ह्यूमन, तो अभी हम बात करेंगे ह्यूमन बीइंग की equality की। देखो, एक होती है बॉर्न equality, मतलब कि हर एक इंसान एक जैसा है। तो क्या वाकई में कि हर एक इंसान एक जैसा है क्या? नहीं, तो बिल्कुल भी हर एक इंसान एक जैसा नहीं होता। तो हम equality का जब मीनिंग देखेंगे तो हर एक इंसान एक जैसा है, बिल्कुल हर एक उसकी कैपेसिटी वगैरह, वांट्स वगैरह, तो ऐसा नहीं है। तो थोड़ा डिफरेंट वे वे से हम equality को लेते हैं एज अ political science पे, ठीक है। तो फ्रॉम एक महोदय है, इन्होंने कहा है, इस विद्वान ने कहा है कि मैन आर बॉर्न इक्वल, ठीक है, बॉर्न मैन जो होते हैं पैदाइश क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, but they are born different as well. उसके साथ ही साथ उनके अंदर खुद का एक अपनी आइडेंटिटी है वो थोड़े से डिफरेंट होती है एक दूसरे से, चाहे वो बल को लेकर हो, चाहे उनके कद को लेकर हो, या फिर वो किसी ऐसे टैलेंट को लेकर हो, स्किल अडॉप्टेशन की उनकी जो ताकत होती है वो थोड़ी सी अलग होती है। ओके, तो हर एक ह्यूमन बीइंग इक्वल होते हुए भी अनइक्वल है। तो ये बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम जो मीनिंग देखने वाले हैं ये इसी के ऊपर देखने वाले हैं। तो इस वजह से मैंने इसी एक जो इसका जो डेफिनेशन है इसको मैंने यहाँ पे इंटर यहाँ पे लिखा है ताकि आपको इसका मीनिंग बहुत ही अच्छे से समझे। और क्वेश्चन भी ऐसे ही आते हैं UGC NET या फिर किसी भी examination में जो ऑब्जेक्टिव पूछते हैं कि आपको कंफ्यूज किया जाए कि आप जब equality के बारे में सोचते हो तो आपके दिमाग में सबसे पहले कौन सी बात आती है। ओके, तो ऑप्शंस बहुत ही क्लोज रहने वाले हैं, इस वजह से ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट न करते हुए मैंने बिल्कुल टू द पॉइंट बोलने की यहाँ पे कोशिश की है। तो देखिए, equality इन ह्यूमन सोसाइटी की जब हम बात करते हैं तो बॉर्न equality की बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे हम। यहाँ पे सोसाइटी में रहते वक्त उसको किस तरीके की समानता होनी चाहिए या फिर उसको किस तरीके से समान माना जाना चाहिए, इस बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। Equal opportunity for the development of their personal qualities and capabilities. देखिए, उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए सोसाइटी में हर एक इंसान को, ताकि वो खुद के व्यक्तित्व का अच्छे से विकास कर पाए, उसके गुणों का, उसकी जो कैपेसिटी है उसको डेवलप कर पाए। तो यहाँ पे हमेशा इक्वल ट्रीटमेंट फॉर इक्वल की बात होती है कि ऐसे नहीं कि हम किसी का कंपटीशन किसी दूसरे इंसान से नहीं कर सकते। जैसे कि हम अमीर लोग अगर बहुत ज़्यादा एजुकेशनल फ़ी पे कर सकते हैं तो वही अगर हमें अगर इंस्टीट्यूट हमें वही एजुकेशन किसी गरीब इंसान को देना है तो सेम फीस पे हो जाएगा। तो अगर ये तो हाँ बिल्कुल इक्वल एजुकेशन की हम बात कर रहे हैं, बट हम इनडायरेक्टली उन्हें अनइक्वली, हमें पता है कि वो अनइक्वल है, तो यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि उनके साथ में सिर्फ ऐसे लोगों को इक्वली ट्रीट किया जाए जो इक्वल है। ओके, तो इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट है कि इक्वल ट्रीटमेंट सिर्फ इक्वल लोगों के साथ में होना चाहिए। अगर वो थोड़ा सा वीक है तो उसके लिए थोड़ी सी सहूलियत वहाँ पे प्रोवाइड करना भी equality ही है। ओके, रिमूवल ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, देखिए जो इन, जो इंसान होता है उन उसके ऊपर जब हम क्या करते हैं, डिस्क्रिमिनेट करते हैं, उनके अंदर भेद करते हैं, तो इस तरीके का भेद न करना यही क्या कॉन्सेप्ट है equality की, यही मीनिंग है। लेकिन ये जो रिमूवल ऑफ डिस्क्रिमिनेशन है ना, ये तो होना ही चाहिए, लेकिन किन लोगों के साथ में, obviously equal treatment for equal, मतलब इक्वल लोगों के साथ में बिल्कुल भी डिस्क्रिमिनेट बिल्कुल भी मत करो, इस तरीके की बात इसमें कही गई है। Discrimination is accepted on the rational grounds. देखिए अगर हम किसी के साथ में अगर थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि कैसा भी डिस्क्रिमिनेशन कर लेंगे, नहीं, तो इसके लिए कुछ एक रैशनल ग्राउंड होना चाहिए, एक विवेकपूर्ण आपको तथ्य देना चाहिए। जैसे कि मैन और वुमेन को जब हम क्या करते हैं, अनइक्वली ट्रीट करते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा है कि हर एक इंसान वो सेक्स, कास्ट, किसी के भी यहाँ पे आप उसके साथ में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। लेकिन फिर और एक क्लॉज उसमें डाल दिया गया है, आर्टिकल डाल दिया गया है कि नहीं, आप डिस्क्रिमिनेट कर सकते अगर वो विमेन है तो उसको थोड़ी सी, क्योंकि सोसाइटी में क्या होता है, विमेन का एजुकेशन लेवल बहुत ही कम है, तो ऐसे करो कि एजुकेशनल सेक्टर में उनको थोड़ा सा क्या दे, प्रिविलेज दो, कुछ ऑफर्स दे दो, जैसे कि उनको कम परसेंटेज में एडमिशन मिल जाती है या फिर कम पैसों में एडमिशन मिल जाती है, इस तरीके से। ओके, या फिर कोई सोशली जो वीकर सेक्शन है उन लोगों को के साथ में जो डिस्क्रिमिनेशन होता है वो अच्छा है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की बात की जाती है यहाँ पे। ओके, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कि ऐसा डिस्क्रिमिनेशन जो अच्छाई के लिए हो, लोगों को हमने अनइक्वल ट्रीट किया है लेकिन किसी अच्छी बात के लिए किया है। ओके, एग्जाम्पल हमने अभी देख लिया सोशल बैकवर्ड क्लासेस को लेके, जैसे कि हम डिस्क्रिमिनेशन करते हैं तो इसके पीछे एक रैशनल ग्राउंड छुपा हुआ होता है। जैसे कि इसके बारे में बहुत ही अच्छा वक्तव्य किया हुआ है मार्गरेट थैचर के द्वारा। इन्होंने कहा है राइट टू बी अनइक्वल। तो ये तो जिस तरीके से हम डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, स्पेशली पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, ये क्या है, एक राइट है कि हमें अनइक्वली ट्रीट किया जाना चाहिए। मतलब ऐसे लोगों को जिनके साथ में हम equality को अगर प्रस्तापित करना चाहते हैं तो उनके साथ में अनइक्वल ही बिहेव करना पड़ता है। ओके, जैसे कि वीकर सेक्शंस वगैरह हो गए उस तरीके से, तो इसको राइट कहा गया है, right to be unequal Margaret Thatcher के द्वारा। ओके, जैसे कि इस पिक्चर में हम देखते हैं कि हर एक ह्यूमन बीइंग जो है ना वो थोड़ा हर एक का देखो यहाँ पे हर एक कोशिश तो कर रहा है, मतलब ये जो टॉल पर्सन है ये भी फल तोड़ने की कोशिश कर रहा है, ये भी कर रहा है, ये भी कर रहा है, लेकिन ये फ्रूट सिर्फ इस टॉल इंसान से ही तोड़ा जा रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी हाइट जो है ना वो जहाँ पे फ्रूट लगा है उसके हिसाब से। तो ये जो करना चाहता है ये बहुत ही अच्छे से कर सकता है, लेकिन बाकी के ये जो दो लोग हैं इन इनकी कौन सी गलती है, ये भी तो कोशिश कर ही रहे हैं ना, लेकिन क्योंकि इनकी नेचुरली हाइट क्या है, कम है, तो ऐसे तो कोशिश तो ये बराबर कर रहे हैं कि नहीं, तो ऐसे में इनके साथ में क्या हो रहा है, यहाँ पे अनइक्वालिटी जैसे मतलब equality हो, होने के कारण इन लोगों के साथ में जस्टिस नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, जैसे कि स्टेट है, इसने इस तरीके की पॉलिसी, जैसे कि अगर हम क्या करें, ये दो जो लोग हैं इनकी हाइट कम है, उनके नीचे अगर हम इस तरीके का अगर ज़्यादा का अगर उनको बेस थोड़ा सा बढ़ा दे, देखिए यहाँ पे बेस क्या है, इक्वल है, और इस पिक्चर में बेस को थोड़ा सा बड़ा करवा दिया है उनकी हाइट के हिसाब से, मतलब थोड़ा सा एडजस्टमेंट किया है। तो क्या हो गया, हर एक जो इंसान कोशिश कर रहा था इस पिक्चर में, इस पिक्चर में ये दिख रहा है कि उस सभी लोगों ने अपने गोल को क्या कर लिया है, अचीव कर लिया है। तो इसी तरीके से equality का मीनिंग भी यही होता है कि समानता तभी होनी चाहिए कि जब इंसान क्या हो, समान हो। हर एक इंसान अगर कोशिश कर रहा है तो ये बहुत ही ज़रूरी होता है कि वह अपने डेवलपमेंट के लिए अगर थोड़ी सी उसके लिए के साथ थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेट कर दिया जाए, जैसे कि बेस यहाँ पे सेम था लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेशन कर दिया है और बेस को कम ज़्यादा करके हर एक लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी है, इसको कहते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटी। ओके, तो इस वजह से जो डिस्क्रिमिनेशन हुआ है इस पिक्चर में देखिए, तो वो डिस्क्रिमिनेशन पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है, ताकि हर एक को अपना जो गोल है वो अचीव करने के लिए आसानी हो। तो इस तरीके से हमने जाना कि equality का मीनिंग एग्जैक्टली क्या है। तो UGC NET के examination में ऐसे ही क्वेश्चंस फॉर्म होते हैं कि आपको एग्जैक्टली क्या सोचते हैं equality को लेकर। ओके, तो ऑप्शंस भी ऐसे सिमिलर आएंगे, तो आपने ये मीनिंग को अच्छे से समझना है। ऑब्वियसली इसके साथ में जो अदर्स हम जब डायमेंशंस पढ़ेंगे, प्रकार पढ़ेंगे equality को लेकर, तब हमें इसको और अच्छे से समझ पाएंगे और जो कैपेबिलिटी होती है इंसान की कि इक्वल कैसे उसको ट्रीट किया जाए उसके बारे में भी देखेंगे, तो इसको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज़ आप इस मीनिंग को बहुत ही अच्छे से समझ लीजिएगा कि जब हम equality की बात करते हैं तो ह्यूमन बीइंग के बॉन्ड के हिसाब से नहीं बल्कि उसकी कैपेबिलिटी के हिसाब से बात करते हैं और इक्वल इंसान को इक्वल ट्रीट करने की बात करते हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, और आगे के लेक्चर में हम बात करेंगे कि इसके डायमेंशंस क्या-क्या है और इसे बहुत ही अच्छे से समझेंगे। So thank you for watching this video.